हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आप लोगों को लेके आई हूँ कि अगर आप लोग घर में खुद से threading करना चाहते हो तो आपको किस तरीके से शुरुआत करनी है इसकी। और सबसे पहले आपको शुरुआत करने के लिए इसका धागा पकड़ने आना बहुत जरूरी है। जब आप अच्छे से धागा को पकड़ के चलाना सीख जाते हो उसके बाद आप दूसरों के भी eyebrow बना सकते हो और आप अपना भी threading अच्छे से कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको धागा पकड़ने आना चाहिए। तो मैं आज दो तरह का आपको सिखाऊंगी धागा पकड़ना। और अगर आप लोगों को eyebrow का शेप देने, eyebrow को बनाने सीखना है तो उसका मैंने video बना रखा है, तो मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल दूंगी। अगर आप लोगों को पूरा eyebrow का देखना है कि किस तरीके से शेप देना और किस तरीके से आप खुद से घर पे अपना eyebrow बनाना चाहते हो तो आप जाके वहां पे उस video को मेरा देख सकते हैं। तो मैं आज आप लोगों को धागा पकड़ना सिखाती हूँ कि किस तरीके से आपको पहले धागा पकड़ने की प्रैक्टिस करनी चाहिए, उसके बाद आप अपना या किसी और का भी eyebrow बना सकते हैं। क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि पार्लर हम लोगों नहीं जा पाते हैं, बहुत सारे ऐसे काम हो जाते हैं या फिर ऐसा प्रॉब्लम हो जाता है कि पार्लर नहीं जाना नहीं जा पाते हैं और हम लोगों को अपना eyebrow तुरंत बनाना पड़ता है। जैसे कहीं जाना है बाहर, तुरंत eyebrow बनाना है, तो आप खुद से अगर आपको आएगा तो आप कभी भी कभी भी बना सकते हो, कहीं भी बना सकते हो। तो इसलिए पैसा इसके लिए सबसे पहले चाहिए कि आपको eyebrow का धागा पकड़ना आना चाहिए। अगर आपको eyebrow का धागा पकड़ना आ गया, उसे चलाना आ गया, तो बहुत आराम से इजी तरीके से अपने threading कर सकते हैं, eyebrow बना सकते हैं, और अपना भी और किसी और का भी। तो आप देख सकते हैं मैंने eyebrow के बनाने के लिए, जैसे threading के लिए मैंने कितने नंबर का धागा लिया है, तो मैंने ये फोर्टीन नंबर का धागा ले रखा है। तो इस तरीके से मैं आपको दिखा रही हूँ, जैसे ये पूरा धागा का गोला है, इस तरह से ये है जैसे निकला हुआ है ये है। तो इसका जो साइड का है कोना, इसको पहले फर्स्ट जो बता रही हूँ, इस तरह से आपको अपने मुंह में लेना है और ये धागा है हमारा, इसमें अपने उंगली को इस तरह डालना है, जैसे इस तरीके से लेना है, देखिए आप, और इस तरीके से आपको घुमाना है। तो आपको इस तरह से दो तीन बार या चार बार इस तरीके से आपको घुमाना है, बिल्कुल सिंपल है। उसके बाद आपको इस तरीके से इसको फैलाना है और इससे टानना है, देखिए। तो इस तरीके से आपको धागा पकड़ने का पहले प्रैक्टिस करना है कि बहुत ही आराम से आपको धागा पकड़ना और चलाना का प्रैक्टिस करना। और हो सके तो आप किसी के हाथ पर या पैरों पे पहले आप इसका threading करिए, आप उसके हेयर को निकाल के देखिए कि हाथों पे से वो हेयर निकल रहा है आपको इसके इस तरह से करने से। उसके बाद आप eyebrow पे ट्राई कीजिए, क्योंकि सबसे पहले इसका प्रैक्टिस आपको आना जरूरी है, उसके बाद ही आप eyebrow कीजिएगा, वरना eyebrow आपका खराब हो सकता है। आप forehead पे कर सकते हो इस तरीके से किसी का भी। तो ये तो फर्स्ट तरीका हुआ जो आप किसी और का बना सकते हैं इस तरह से प्रैक्टिस करके। और मैंने बताया बिल्कुल सिंपल तरीके से, फिर से मैं बता रही हूँ, इस तरह से मुंह में लेना है, इस तरह से उंगली डालना है, इसको इस तरह से मोड़ना है, देखिए बस।
तो इस तरीके से फर्स्ट तरीका हुआ जिससे आप किसी और का eyebrow बना सकते हैं, किसी और के हे, मतलब forehead का बना सकते हैं आप, हाथों के, पैरों का पहले करके प्रैक्टिस कीजिए। लेकिन अगर आपको खुद का बनाना है, खुद का करना है, तो उसके लिए आपको धागा कैसे पकड़ना है, तो उसके लिए आपको एक लंबा धागा लेना है यहाँ से, जैसे इतना आपको तोड़ लेना है, जितना आपके हाथ में आपको सुविधा लगे कि इतना दूर मेरा ठीक से हो रहा है, हम पकड़ सक रहे हैं। तो इस तरह से एक धागा लेना है, इसको बीच से यहाँ से गांठ लगा देना है, साइड में इस तरह से इसको गांठ लगाना है। तो आप अगर लंबा, ज्यादा लंबा तो नहीं, फिर इतना रखना है आपको। देखिए जैसे मैंने इसको गांठ लगा दिया, बिल्कुल इस तरीके का बन गया ये। तो इसको आपको क्या करना है, खुद से बनाने के लिए इस तरह से साइड से आपको मोड़ना है, जैसे उस तरह से मैंने मुंह में लेके बताया। और इसका दूसरा तरीका है इस तरीके से मोड़ना है। अब आप इस तरीके से अपना कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको पहले प्रैक्टिस करनी है, जैसे इस तरह से आप लगाएं और फिर देखिए कितना आराम से इस तरह से आप निकाल सकते हैं अपना हेयर, अपना forehead आप खुद बना सकते हैं, Upper lips बना सकते हैं। तो इस तरह से करके आप हेयर को निकाल सक निकाल ले सकते हैं। मैं भी निकाल के नहीं दिखा रही हूँ क्योंकि मेरा पहले से निकला हुआ है, तो मैं आप लोगों को सिर्फ सिखा रही हूँ कि धागा पकड़ के खुद से किस तरह से कर सकते हैं। देखिए इस तरह से करके आप आराम से अपने forehead बना सकते हैं, Upper lips बना सकते हैं, आप अपना eyebrow भी बना सकते हैं। मैंने खुद से eyebrow बनाने बताया है, इसी धागे धागे से इस तरह का बना के आप खुद से अपना eyebrow बना सकते हैं, बहुत सिंपल तरीके से, जो मैंने अपने पहले video में बना बता रखा है। तो आप लोग जाके देख लीजिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल दूंगी। तो इस तरह से आप अपने eyebrow को शेप भी दे सकते हो और धीरे धीरे अपना पूरा eyebrow बना सकते हैं, जिसके लिए आपको किसी भी तरह का चिमटी की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको सिर्फ धागा चाहिए और आपको जो शेप देने के लिए जो पेंसिल, जो सीजर होगा उसकी जरूरत पड़ेगी। तो आप जाके उस video को देख लीजिएगा, आप लोगों को समझ में आ जाएगा। इस video में मैंने सिर्फ धागा पकड़ने बताया है, तो इस तरह से आपको पहले प्रैक्टिस करनी है धागा पकड़ के, आप देख सकते हैं इस तरह से। तो इस तरह से आप अपना बना सकते हैं, दूसरों का भी बना सकते हैं, और जो मैंने पहले धागा पकड़ने बताया उससे आप दूसरे के ऊपर बहुत ही आराम से कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने दोनों तरीका बताया धागा पकड़ने का, और इसका आपको प्रैक्टिस करना है, उसके बाद ही आप अच्छे से अपना धागा आपसे अपने घर पे आप बना सकते हैं, अपनी threading कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोगों को मेरा video अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा, और जो बेल बटन आता है उसको भी प्रेस करिएगा ताकि मैं जो नेक्स्ट video बनाऊँ आप लोगों को मिल सके। Okay, bye, thank you.